हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को। बड़ी खबर की बात तो मौसम विभाग ने जारी किया येलो अलर्ट। रांची समेत सूबे के कई हिस्सों में 30 अप्रैल तक लू चलेगी। रांची समेत झारखंड के कई हिस्सों में 30 अप्रैल तक भीषण गर्मी से निजात नहीं मिलेगी। मौसम विभाग ने अगले दो दिनों के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। रांची समेत राज्य के कई हिस्सों में लू चलने की संभावना है। आज उनतीस अप्रैल को रांची, बोकारो, धनबाद, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, गिरिडीह में लू चलने की संभावना है। वहीं कल 30 अप्रैल को गढ़वा, पलामू, चतरा सहित आसपास के जिलों में लू चलने के आसार हैं। हालांकि एक मई से मौसम में हल्का बदलाव होगा। राज्य के पूर्वी भाग में मेघागर्जन, वज्रपात के साथ तेज हवा चलेगी, जिसकी रफ्तार 40 से 45 किलोमीटर प्रति घंटा रहेगी। इसका असर देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ व साहिबगंज जिलों में पड़ेगा। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन की मां रूपी सोरेन की तबीयत में सुधार नहीं, विशेष विमान से गई हैदराबाद। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मां रूपी सोरेन का बेहतर इलाज हैदराबाद में किया जाएगा। वह पेनक्रियाज से जुड़ी समस्या से जूझ रही है। रांची से गुरुवार को विशेष विमान से उन्हें हैदराबाद ले जाया गया है। इनके साथ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन समेत 11 लोग हैं। आपको बता दें कि सीएम की मां का इलाज रांची के हिलव्यू अस्पताल में चल रहा था। तबीयत में सुधार नहीं होने पर उन्हें हैदराबाद ले जाया गया है। जानकारी के अनुसार डॉक्टर नागेश्वर रेड्डी उनका इलाज करेंगे। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड के सरायकेला खरसावां में दर्दनाक हादसा, तालाब में नहाने गए तीन नाबालिगों की डूबने से मौत, इलाके में पसरा मातम। झारखंड के सरायकेला खरसावां जिले में दर्दनाक घटना घटी है। सरायकेला थाना अंतर्गत कोलाबीरा के मेटलसा कंपनी के तालाब में नहाने के दौरान तीन नाबालिग डूब गए। स्थानीय लोगों ने तीनों को कड़ी मशक्कत के बाद तालाब से बाहर निकाला। इन्हें तत्काल इलाज के लिए जमशेदपुर के टाटा मेन हॉस्पिटल पहुंचाया। अस्पताल में जहां जांच के बाद चिकित्सकों ने तीनों को मृत घोषित कर दिया। मरने वाले किशोरों की पहचान तेरह वर्षीय वाहिद, तेरह वर्षीय अब्दुल रहमान और बारह वर्षीय अकबर के रूप में की गई है। घटना की जानकारी मिलने के बाद इनके परिजन टीएमएच पहुंचे। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल था। घटना के बाद से पूरे इलाके में शोक की लहर है। परिजनों ने बताया कि तीनों नहाने के लिए गुरुवार सुबह ग्यारह बजे तालाब गए थे। नहाने के दौरान अकबर तालाब में डूबने लगा। अकबर को बचाने में वाहिद और रहमान भी तालाब के गहरे पानी में चले गए और तीनों डूब गए। अगली बड़ी खबर की बात तो रांची में केंद्रीय कोयला मंत्री की बैठक, कहा पावर प्लांटों को नहीं होगी कोयले की कोई कमी, उत्पादन लगातार जारी। केंद्रीय कोयला मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा है कि पावर प्लांटों को कोयले की कोई कमी नहीं होगी। उन्होंने कहा है कि देश में कोयले की कोई कमी नहीं है। लोगों को लग रहा है कि दस दिन का ही स्टॉक है, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। कोयले का उत्पादन लगातार जारी है। रांची के प्रोजेक्ट भवन में राज्य सरकार के अधिकारियों के साथ बैठक के बाद उन्होंने यह बात कही। प्रहलाद जोशी दो दिवसीय झारखंड दौरे पर हैं। राज्य में पावर प्लांटों को कोयला समय पर मिलते रहे, इसको लेकर उन्होंने अधिकारियों के साथ बैठक की और रणनीति बनाई।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। अगली बड़ी खबर की बात तो एक्शन में राज्यपाल सीएम हेमंत सोरेन पर संभावित कार्रवाई पर निगाहें। झारखंड का माहौल गर्म, झारखंड का माहौल गर्म है। सियासत तेजी से रंग बदल रही है। पल पल बदलते समीकरण पर दिल्ली तक नजरें गड़ाई गई है। यहाँ कभी भी कोई बड़ा सियासी धमाका हो सकता है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ ऑफिस ऑफ प्रॉफिट केस में कार्रवाई की सुगबुगाहट के बीच राज्यपाल रमेश बैस गुरुवार को दोपहर बाद रांची लौट आए हैं। इस बीच सीएम हेमंत सोरेन भी किसी अप्रत्याशित कार्रवाई से निपटने के लिए पूरी तरह सतर्क हैं। दिल्ली में बीते दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृहमंत्री अमित शाह से राज्यपाल रमेश बैस की मुलाकात के बाद अटकलों का बाजार गर्म है, खासकर तब जब राज्यपाल की ओर से यह कहा गया कि सीएम हेमंत सोरेन के खिलाफ खदान लीज मामले में कार्रवाई के लिए पर्याप्त आधार हैं। बहरहाल उनके रुख पर निगाहें लगी है। किसी बड़ी कार्रवाई की आशंका में सबकी जो है नजरें राजभवन पर टिक गई है। वहीं सत्तारूढ़ दल झामुमो और हेमंत सोरेन सरकार भी आने वाली विपत्ति को लेकर सतर्क है। अगली बड़ी खबर की बात तो मलेशिया फंसे झारखंड के 10 श्रमिकों की हुई सुरक्षित वतन वापसी, शेष 20 को भी लाने के हो रहे प्रयास। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के दिशा निर्देश पर मलेशिया फंसे झारखंड के 30 श्रमिकों में से 10 की सकुशल वतन वापसी गुरुवार को हुई। रांची पहुंचने के बाद सभी 10 श्रमिक अपने अपने घर के लिए रवाना हो गए। गुरुवार को गिरिडीह जिला के 6 और हजारीबाग एवं बोकारो जिले के दो दो श्रमिक सकुशल रांची पहुंचे। शेष 20 श्रमिकों की वापसी के लिए राज्य प्रवासी नियंत्रण कक्ष, हाई कमीशन ऑफ इंडिया मलेशिया और मलेशिया की जिस कंपनी में श्रमिक काम कर रहे थे उसके प्रबंधन से लगातार संपर्क किया जा रहा है। उम्मीद है कि शेष 20 श्रमिक भी जल्द सकुशल वतन पहुंचेंगे। अगली बड़ी खबर की बात तो हजारीबाग में पुलिस हिरासत में पीएलएफआई नक्सली ने की आत्महत्या, एसआई सहित 5 गार्ड निलंबित। हजारीबाग पुलिस ने पिछले दिनों लेवी मांगने के आरोप में पीएलएफआई नक्सली नंदकिशोर मेहता को गिरफ्तार किया और पुलिस कस्टडी में बिशुनगढ़ एसडीपीओ कार्यालय में रखा था। इसी दौरान आरोपी नंदकिशोर मेहता ने आत्महत्या कर ली। इस घटना में हजारीबाग एसपी मनोज रतन चौथे ने सख्त कार्रवाई करते हुए एएसआई राजकिशोर प्रसाद सहित 5 गार्ड को निलंबित कर दिया है। 26 अप्रैल को हाईकोर्ट पीएलएफआई नक्सली नंदकिशोर मेहता ने पुलिस कस्टडी में आत्महत्या कर ली। आत्महत्या करने के बाद पुलिस ने हजारीबाग सदर अस्पताल में शव का पोस्टमार्टम कराया। हालांकि नक्सली के परिजनों ने पुलिस पर हत्या का आरोप लगाते हुए कार्रवाई की मांग की थी। इस घटना की सूचना मिलते ही एसपी ने 5 पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया है। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड में बिजली की भारी कटौती से शहर से लेकर गांव तक त्राहिमाम, सुदेश की सीएम को चिट्ठी। झारखंड में प्रचंड गर्मी के बीच पूरे राज्य में हो रही बिजली की भारी कटौती को लेकर आजसू पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष एवं पूर्व उप मुख्यमंत्री सुदेश कुमार महतो ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखा है।
कहा है कि राज्य में बिजली के लिए शहर से लेकर गांव तक त्राहिमाम है। बिजली की चरमराई हालत में सुधार को लेकर अब तक किए गए प्रयास नाकाफी साबित हुए हैं। जनजीवन अस्त व्यस्त है और जनमानस में भारी आक्रोश है। सरकार की कार्य योजना और तैयारियों के अभाव में जनप्रतिनिधियों को भी कठिन परिस्थितियों का सामना करना पड़ रहा है। गर्मी की शुरुआत में ही मुकम्मल कार्य योजना पर काम किए जाते तो यह नौबत नहीं आती। अगली बड़ी खबर की बात करें तो अभिनेत्री अमीषा पटेल पर करीब ढाई करोड़ धोखाधड़ी का केस, पाँच मई को अगली सुनवाई। झारखंड हाईकोर्ट हिंदी फिल्म अभिनेत्री अमीषा पटेल पर धोखाधड़ी मामले की याचिका पर गुरुवार को सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान उनकी ओर से जवाब दाखिल करने के लिए समय की मांग की गई। अदालत ने इसे स्वीकार करते हुए मामले की अगली सुनवाई पाँच मई को रखी। इस मामले को न्यायाधीश जस्टिस ए के द्विवेदी की अदालत में देखा जा रहा है। दरअसल अभिनेत्री अमीषा पर रांची जिले के हरमू के रहने वाले अजय कुमार सिंह ने धोखाधड़ी का केस दर्ज करवाया था। अजय कुमार सिंह ने फिल्मों में पैसे लगाने का ऑफर दिया था। फिल्म नहीं बनने पर अजय कुमार ने पैसे की मांग की तो अभिनेत्री ने उन्हें चेक दे दिया जो बाउंस हो गया। इन सब के बाद यह मामला झारखंड हाईकोर्ट पहुंचा। यह मामला साल दो हज़ार सत्रह का है। अगली बड़ी खबर की बात को तो रांची के रिम्स से कैदी फरार, हत्या के प्रयास में हजारीबाग से हुआ था गिरफ्तार, पेट दर्द की शिकायत के बाद ला गया था अस्पताल। झारखंड के रांची स्थित रिम्स में इलाजरत कैदी फरार हो गया। कैदी के फरार होने के बाद सुरक्षा में तैनात कर्मचारियों में हड़कंप मच गया। रिम्स और आसपास के इलाके में कैदी की तलाश की गई, लेकिन उसका कहीं पता नहीं चला। इसके बाद बरियातू थाने की पुलिस को सूचित की गई। बरियातू पुलिस भी फरार कैदी की तलाश की, हालांकि अब तक कोई सुराग नहीं मिल पाया है। फरार कैदी का नाम एम एस वारिस है। वह हजारीबाग में पेलावल थाना क्षेत्र का रहने वाला है। पेलावल थाने की पुलिस ने अपराधी वारिस को हत्या के प्रयास के आरोप में गिरफ्तार किया था। गिरफ्तारी के बाद वारिस के पेट में तेज दर्द होने की शिकायत की थी। इसके बाद इसे इलाज के लिए रांची के रिम्स अस्पताल लाया गया। हजारीबाग से रांची लाने के लिए दो पुलिसकर्मियों को जिम्मेदारी दी गई थी। बुधवार को दोनों पुलिसकर्मी उसे लेकर रांची के रिम्स अस्पताल लेकर आए। इलाज के दौरान कैदी अचानक दोनों पुलिसकर्मियों को चकमा देकर फरार हो गया। अगली बड़ी खबर की बात करें तो पलामू में 105 फीट ऊंची भगवान हनुमान की मूर्ति बनकर तैयार, सात मई को होगा प्राण प्रतिष्ठा। पलामू के होशंगाबाद अनुमंडल क्षेत्र के बराही गांव में 105 फीट ऊंची भगवान हनुमान की मूर्ति बनाई गई है। 105 फीट की दक्षिण मुखी हनुमान जी की इस मूर्ति का 7 मई को प्राण प्रतिष्ठा किया जाएगा। इसको लेकर भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा, जिसमें देश के साधु संत और राजनीति हस्तियां शामिल होंगे। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड के मंत्री हफीजुल हसन का विवादित बयान, हमारा 20 प्रतिशत तो आपका भी 80 प्रतिशत घर बंद होगा। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सरकार में मंत्री हफीजुल हसन का विवादित बयान सामने आया है। हिंदू मुस्लिम सौहार्द बिगाड़ने और कट्टरता को बढ़ावा देने वाले इस बयान में मंत्री ने कहा है कि अगर हमारा 20 प्रतिशत घर बंद होगा तो आपका 80 प्रतिशत होगा। माना जा रहा है कि उन्होंने यह बयान दिल्ली के जहांगीरपुरी इलाके में अतिक्रमण पर हुई कार्रवाई को लेकर दिया है। हफीजुल हसन को वायरल वीडियो में यह कहते सुना जा रहा है कि यदि हमारा 20 प्रतिशत घर बंद होगा तो आपका भी 80 प्रतिशत घर बंद होगा। इसे बहुसंख्यकों के लिए कम्युनल थ्रेट के रूप में देखा जा रहा है। इसे बहुसंख्यकों के लिए कम्युनल थ्रेट के रूप में देखा जा रहा है। बहरहाल मंत्री का बयान वायरल होने के बाद भाजपा हमलावर हो गई है। बीजेपी नेताओं ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मंत्री को बर्खास्त करने की मांग की है। मंत्री ने यह बयान झारखंड के गढ़वा जिले में एक इफ्तार पार्टी के दौरान दिया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो कोडरमा के जयनगर में हादसा, तालाब में डूबने से दो युवकों की मौत, पुलिस ने शुरू की जांच। कोडरमा में दर्दनाक हादसा हुआ है। जयनगर थाना क्षेत्र के घंघरी के समीप एक तालाब में डूबने से दो युवकों की मौके पर ही मौत हो गई। घटना गुरुवार की लगभग 10 बजे सुबह की है। जानकारी के अनुसार खेड़ोबार निवासी गोविंद कुमार यादव 20 वर्षीय पिता बंधु यादव तथा काजू कुमार यादव 18 वर्षीय पिता शंकर यादव दोनों घंघरी के समीप एक तालाब में नहाने गए थे। इसी दौरान गोविंद कुमार यादव गहरे पानी में डूब गए। गोविंद को डूबता देख काजू कुमार बचाने के लिए पानी में छलांग लगाई, लेकिन वह भी गहरे पानी में डूब गया। घटना को देख मवेशी चरा रही एक बच्ची ने शोर मचाकर आसपास के ग्रामीणों को सूचना दी। सूचना मिलते ही घंघरी गांव के दर्जनों लोग दौड़ पड़े, दोनों को बचाने का प्रयास किया। काफी मशक्कत के बाद ग्रामीणों ने दोनों को तालाब के गहरे पानी से बाहर निकाला। इस दौरान दोनों की मौत हो चुकी थी। घटना की सूचना पर पुलिस की टीम मौके पर पहुंची। दोनों युवकों के स्वजनों को इसकी जानकारी दी गई। पुलिस की टीम ने घटनास्थल पर पहुंचकर मामले की जांच शुरू कर दी है। दोनों मृतकों के स्वजनों का रो रो कर बुरा हाल है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो समय से नहीं देंगे जवाब तो रोक देंगे नियुक्ति प्रक्रिया। जेपीएससी को झारखंड हाईकोर्ट की चेतावनी। झारखंड हाईकोर्ट के जस्टिस राजेश शंकर की अदालत में सहायक अभियंता नियुक्ति मामले में आरक्षण दिए जाने के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान राज्य सरकार और जेपीएससी की ओर से जवाब दाखिल नहीं किए जाने पर कोर्ट ने कड़ी नाराजगी जताई। अदालत ने मौखिक रूप से कहा है कि अगर समय से जवाब दाखिल नहीं होगा तो कोर्ट पूरी प्रक्रिया पर रोक लगा देगा। अदालत ने तीन सप्ताह में सरकार और जेपीएससी को जवाब दाखिल करने का आदेश दिया है। पिछली सुनवाई के दौरान अदालत ने पूछा था कि क्या प्रारंभिक परीक्षा में किस प्रकार का आरक्षण दिया गया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो फिर खतरनाक संघर्ष की ओर बढ़ रहा गैंग्स ऑफ वासेपुर। प्रिंस बोला, एसएसपी साहब बस आधा घंटा दे दीजिए। इकबाल ने कहा, आतंकवादी है प्रिंस। झारखंड का कोयलांचल धनबाद एक बार फिर खतरनाक खूनी संघर्ष की ओर बढ़ रहा है। गैंग्स ऑफ वासेपुर से ताल्लुक रखने वाले दो गुट खुलेआम एक दूसरे को धमकी दे रहे हैं। पुलिस कार्रवाई के नाम पर छापेमारी कर रही है, लेकिन अपराधियों में कानून का कोई डर नहीं है। एक नए वायरल संदेश में प्रिंस खान के नाम से लिखा गया है कि एसएसपी साहब बस आधे घंटे की मोहलत दे दीजिए, इकबाल को मारकर हम खुद आत्मसमर्पण कर देंगे। वहीं कोर्ट में पेशी के दौरान बुधवार को फहीम खान के बेटे जो है इकबाल खान ने कहा है कि प्रिंस वह आतंकवादी है, वह हिंदुस्तानी नहीं है, तभी तो बिल में छिपकर धमकी देता है, दम है तो सामने आकर बात करे।
अगली बड़ी खबर की बात तो शराब पी तो स्टार्ट नहीं होगी गाड़ी। धनबाद के इंजीनियरों ने बनाई अनूठी डिवाइस। कोल इंडिया की अनुषांगी कंपनी बीसीसीएल की वार्षिक सुरक्षा प्रदर्शनी में इस तकनीक का प्रदर्शन भी किया जा चुका है। तीन इंजीनियरों अजीत यादव, सिद्धार्थ सुमन और मनीष बलमुचू ने इस तकनीक का नाम high smart safety system against alcohol in vehicle दिया है। इसके तहत एक ऐसी डिवाइस डेवलप की गई है जिसे ड्राइविंग सीट के सामने लगाया जाता है। यह डिवाइस ड्राइविंग सीट पर बैठने वाले शख्स की सांसों को सेंसर के जरिए पकड़ लेती है। यदि व्यक्ति ने शराब पी रखी है तो डिवाइस गाड़ी को स्टार्ट ही नहीं होने देगी। यदि गाड़ी का इंजन पहले से स्टार्ट है और इसके बाद ड्राइविंग सीट पर कोई व्यक्ति शराब पीकर बैठता है तो इंजन स्वतः बंद हो जाएगी। इस डिवाइस को बनाने वाले तीनों इंजीनियर बीसीसीएल में काम करते हैं। उन्होंने पाया है कि कोयला क्षेत्र में ट्रांसपोर्टिंग करने वाली गाड़ियों की दुर्घटनाओं में ज़्यादातर मामले में ड्राइवर के शराब के नशे में होने की बात सामने आती है। तभी उन्होंने तय किया कि कोई ऐसी तकनीक विकसित की जाए जिससे ड्राइवर को शराब पीने से रोका जा सके। उन्होंने कंपनी को इस डिवाइस के उपयोग का सुझाव भी दिया है। अगली बड़ी खबर की बात तो नए हाईकोर्ट भवन के निर्माण पर प्रगति रिपोर्ट पेश करने का निर्देश। झारखंड हाईकोर्ट के नए भवन के निर्माण पर अदालत ने सरकार से 12 मई तक प्रगति रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया है। अदालत ने सरकार से पूछा है कि नए परिसर में शेष कार्य कब तक पूरा कर लिए जाएंगे। गुरुवार को मामले की सुनवाई के दौरान महाधिवक्ता राजीव रंजन ने अदालत को बताया कि शेष कार्य के लिए 148 करोड़ का प्रकलन तैयार किया गया है। इसकी स्वीकृति की प्रक्रिया जारी है। स्वीकृति मिलते ही टेंडर जारी कर कार्यादेश दे दिया जाएगा। इस पर अदालत ने 12 मई को प्रगति रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया। अगली बड़ी खबर की बात तो पुलिस को मिली बड़ी कामयाबी। व्यापारी से लूट मामले का उद्भेदन कर पुलिस ने छह लोगों को किया गिरफ्तार, नगद समेत अन्य सामान बरामद। बड़ी खबर देवघर से, जहां पुलिस को एक बार फिर बड़ी सफलता मिली है। जिले के देवघर गोड्डा मुख्य मार्ग के मोहनपुर थाना क्षेत्र में 24 अप्रैल को हुई व्यापारी से लूट मामले का उद्भेदन कर दिया गया है। एसपी द्वारा टीम गठित कर छापेमारी अभियान में कांड में शामिल मास्टरमाइंड रबुल अंसारी सहित छह लोगों को गिरफ्तारी हुई है। इनके पास से पांच लाख तीस हजार रुपए बरामद किए गए हैं, जबकि घटना में उपयोग हुए दो बाइक, लूट के पैसे से खरीदी गई एक सोने की चेन, दो पासबुक, एक चाकू और तीन मोबाइल फोन भी बरामद किया गया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो देवघर एम्स के नए हॉस्टल में 110 छात्रों की शिफ्टिंग, ऑफलाइन क्लास भी शुरू। देवघर जिला अंतर्गत देवीपुर स्थित एम्स परिसर के नए हॉस्टल बिल्डिंग में 110 छात्रों की शिफ्टिंग हो गई है। इसमें एमबीबीएस के पुराने सत्र के छात्र छात्राएं हैं। दो अलग अलग नए हॉस्टल बिल्डिंग में छात्र छात्राओं को शिफ्ट किया गया है। छात्रों को 14 मंजिला ब्योज हॉस्टल में शिफ्ट किया गया है, जबकि छात्राओं को आयुष बिल्डिंग के पीछे 18 मंजिला पीजी हॉस्टल में शिफ्ट किया गया है। इस 110 छात्रों में से सत्र 2019 के 48 व सत्र 2020 के बासठ छात्र छात्राएं शामिल हैं। जिन इन पुराने सत्र के छात्रों की ऑफलाइन क्लास भी एम्स के नए एकेडमिक बिल्डिंग में शुरू हो चुकी है। अगली बड़ी खबर की बात तो अवमानना मामले में हाईकोर्ट में हाजिर हुए परिवहन सचिव। झारखंड हाईकोर्ट ने राज्य के परिवहन सचिव को दो माह के अंदर कर्मचारियों को पांचवें और छठे वेतनमान का भुगतान कर कोर्ट को सूचित करने को कहा है। Justice doctor S N Pathak की अदालत ने एक अवमानना याचिका पर सुनवाई करते हुए यह आदेश दिया। सुनवाई के दौरान परिवहन सचिव अदालत में सशरीर हाजिर हुए। कोर्ट के आदेश का पालन नहीं करने पर उन्हें हाईकोर्ट ने तलब किया था। सुनवाई के दौरान अपर महाधिवक्ता ने अदालत को बताया है कि कर्मचारियों को वेतनमान व बकाया लाभांश देने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। उन्होंने अदालत से दो माह का समय मांगा है। इस पर अदालत ने दो माह बाद सुनवाई निर्धारित की। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड पंचायत चुनाव बहत्तर घंटे से टाना भक्तों के कब्जे में है लातेहार समाहरणालय, यह है इनकी मांग। झारखंड पंचायत चुनाव की सरगर्मी के बीच लातेहार में बहत्तर घंटे से जिला समाहरणालय के सभी सरकारी कार्यालय टाना भक्तों के कब्जे में हैं। आंदोलन के तीसरे दिन गुरुवार को भी आंदोलनकारी टाना भक्तों ने समाहरणालय समेत कई सरकारी कार्यालयों में किसी अधिकारी व कर्मियों को घुसने नहीं दिया। टाना भक्तों ने टोली बनाकर कई जो है कार्यालयों का भ्रमण कर देखा कि कोई कार्यालय खुला तो नहीं है। इसके बाद टाना भगत धरना स्थल पर बैठ गए। समाहरणालय समेत सभी कार्यालयों के बाहर पुलिस के जवान तैनात है। कार्यालय बंद रहने से त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव समेत कई जो है कार्य प्रभावित हो रहे हैं। अगली बड़ी खबर की बात तो शिबू सोरेन फिर बने झारखंड कोलरी मजदूर यूनियन के अध्यक्ष, सर्वसम्मति से हुआ फैसला। झारखंड मुक्ति मोर्चा के कोलरी मजदूर संगठन झारखंड कोलरी मजदूर यूनियन का सातवां महाधिवेशन संपन्न हो गया। पुराने विधानसभा के सभागार में आयोजित सातवें महाधिवेशन में जहां शिबू सोरेन को निर्विरोध अध्यक्ष चुना गया है, वहीं यूनियन के केंद्रीय कार्य समिति के गठन की जिम्मेदारी भी शिबू सोरेन को सौंप दी गई। अगली बड़ी खबर की बात तो तीन लाख रुपए की अवैध विदेशी शराब के साथ एक तस्कर गिरफ्तार। हजारीबाग से बिहार जा रही थी बड़ी खेप। हजारीबाग से अवैध रूप से अंग्रेजी शराब की खेप बिहार पहुंचाया जाता है। पुलिस की छापेमारी में इसका खुलासा हो रहा है। पिकअप वैन में हजारीबाग से शराब लादकर बिहार के लिए जा रहे वैन को पुलिस ने जब्त किया है। इस कार्रवाई में उसके ड्राइवर को भी गिरफ्तार किया गया है। वैन में लदे साढ़े तीन लाख रुपए मूल्य की अवैध शराब की खेप पुलिस ने बरामद की है।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल न्यूज झारखंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।